Welcome back to our channel तो आज किस वीडियो में जानेगे Google Map में आप कोई place, business अपना add करना चाहते हैं तो आप कैसे add करेंगे इस वीडियो में जानेगे तो चैनल पे नहीं थे चैनल भी subscribe करने हैं आगे भी इस तक वीडियो उसको देखने के लिए तो चलो वीडियो करते हैं शुरू सबसे पहले अपनी location आपने open कर लेनी है उसके बाद अपना Google Map आपने open करना है तो यहाँ पर आप देखने नीचे एक option आएगा आपको contribute, यहाँ पर plus का icon है उसमें आपने click करना है उसके बाद next उपर एक option आएगा आपका at places, okay place at place पर आपने click करना है उसके बाद next आप देखने is this your business, आपने name डालना है आपने बिसका जो भी है category यहाँ से choose कर लेनी है food and drinks, अगर restaurant है तो उसमार है shopping, services, hotel, जो भी है religion मंदिर मंदिर डाल रहे हैं तो उसके residential, education, okay जैसे food and drink आपका restaurant, cafe यहाँ से choose कर सकते हैं bakery, bar, butcher, जो भी है अगर education ले रहे हैं आप तो education में देखने college, hair driving school है, education center high school है, okay जो भी है school, university आप इस तरह से यहाँ से choose कर सकते हैं simple, तो चलो डाल लेते हैं, next आपको location, अगर location आपको current पता है, तो proper आप यहाँ पर डाल सकते हैं okay, नहीं तो आपने update location on map आपने click करना है, आपको map में लेके जाएगा जहाँ पर भी आपकी location है अगर आप current location अपनी डालना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इसको press करना है okay, उसका next आप देखेंगे, add phone number, hours, website, opening date and photos आप यहाँ से डाल सकते हैं यहाँ पर arrow है, यहाँ पर आपने click करना है उसके बाद आप add hours कर सकते हैं आपकी timing क्या है, जैसे मैंने shop डाल लगी है, आपके book store तो आप Monday, Sunday, इससाब से, मतलब आपकी timing क्या है, opening and closing timing आप यहाँ पर डाल सकते हैं जैसे आपने edit hour में जाना है, यहाँ पर आप देखेंगे, opening time जैसे मैं सुबह डाल लेता हूँ, उसमें करीब 7 बजे open हो जाता है okay, 7 उसके बाद आपने set कर लेना है, तो इससे closing time भी आपने आप डाल लेना है, example कि रात को 9 बजे बंद होती है, okay, exactly तो इस तरह से set कर लेना आपने, and open 24 hour, 24 hour, close, आपकी Sunday को close रहती है, तो इस तरह से आपने करना है, okay तो इसके बाद आपने save कर लेना है, और यहां से भी आप edit कर सकते हैं, next आपका जो है add photo, अगर आप प्यास photos है, photos को आपने add कर लेना है, नीचे आप contact details दे सकते हैं, add phone number यहां पे आप add कर सकते हैं, website अगर आपकी है तो website यहां पर डाल सकते हैं, and opening date अगर आपकी अभी recently आ upload आप यहां पर डाल सकते हैं, उसके बाद add photo again, अगर photo है आपकी है तो add photo यहां से आप कर सकते हैं, आपको gallery में लेगे जाएगा, आपने upload कर लेनी है, तो सारी details फिल करने के बाद उपर आपको एक arrow आ रहा है, सबसे top में, आपने इसमें click कर लेना है, इस तरह से, तो अभी sending हो रहा है, उसके बाद आप देखेंगे thank you for sharing and helping other on google map, इस तरह से आपको यहां पर आ जाएगा, उसके बाद आपने back चले जाना है, और आपने दो चार घंटे बाद चेक करना है, क्योंकि उसको update ओने में time लगता है, अगर आपने phone number डाला होगा तो आपको call भी आ सकता है, वहाँ से okay, confirm करने के लिए, तो इसी तरह से आप google map में अपने places add कर सकते हैं, तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही था, अगर आपको वीडियो अच्छी लेगी तो like, share, comment and subscribe बेरू करें, and thanks for watching, see you in next video.